प्रिश्या में हमारा पर्चम नहराया, धीश का पर्चम नहराया, हमाचन का पर्चम नहराया और मुझे खुशी की बास समसे चाहता ही है, कि हमाचन के पुवटी में पाँच बेटियों ने जाकर एश्या में हमाचन की भाग को भी बना रखा और हिंदुस्तान के गौरव को भी बढ़ाया इस संधरम में आज हमारे राजपवार नीटू जी ने ये एसोशेशन जो प्रेजडेंट है वोड़ी एसोशेशन हमाचल परदेश के उन्होंने इस फंक्शन रखा था बेटियों को सम्मान का सरकार की तरफ से अलग से कारेकरम होगा उसकी रूप रेखा हमने बनाई है और निश्चित रूप से इन बेटियों ने सम्मान दिया है उनका सम्मान भी रखा जाएगा और उनकी भाबनाओं का ख्याल भी रखा जाएगा इस द्रिश्टी को से जब सरकारी कारेकरम होगा वह समयल की कुष्टा है लेकिन कितने परसंट को नोकरी मिलनी चाहिए उस द्रि कि इंखना पढ़ेगा कि उनके लिए सुवधधाय क्या दे HEAP अपने डम पर तो काम कर सकता भी है खुर्ष भी अपने दम काम कर रही है अपनी महनत से कर रही है लेकिन हो और ऑच्छी सुवधधाय दे तव आगे आ सकती है इस पर मैं भूत भी विचाल कर गा हूं ऑर भी म बारिज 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 का दौर भी शुरू हो गया है क्या अभी तक आपके पास रिपोर्ट्स हैं बारिज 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 का दौर है आपगा 50 साल में पहली बार ऐसी आई हम उसे उठे हैं आर्थिक तंगाली के बाद में उसे उठे हैं और मुझे खुशी है कि मैं परशासनी करमचारी अधिकारियों को धन्यवाद करना चाहूंगा कि जितनी तेजी से कारया हुआ यह श्यों बारिज साल मंदय मीटिं大概 कर्बषर कि मुझे आदिकार की में गलेता हूं सुबा गयारा वज़े से मैं एस कार्यकर में ही गयारा वज़े आना लेकिन मंडे मिटिंग का मुझे पता नहीं था, मंडे मिटिंग में आज हमने फैसला किया कि आम लोग और गरीब लोगों के इंतकाल नहीं होते, 25,000 के करीब लोगों के इंतकाल फसे होते हैं, तो हमने ये फैसला किया कि इसके लिए जो गौं में रहने वाले लोगों की दिश्टी होगी इंतकाल नहीं हुआ और 25,000 इंतकाल क्यों रुके हुए है जब उन्होंने जमीन के पैसे दे दिया है तो इस दिश्टी को से हमने 30 अक्तूबर को इंतकाल अदालत का योजन किया जाएगा और जितने इंतकाल बचे हैं 25,000 से जितने उस दिन हो सकते हैं उनको कर दो को कम जाएगा और उसके बाद और जो इंतकाल बचेंगे उनको दीरे दीरे और कम किया जा जाएगा ताकि आम आदमी तक सरकार के जो कारिया योजना वो पहुंचे इस इंतकाल अधालत के लिए दिशान नदेश चारी कर दीए थीज